नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का JCEC exam hub YouTube channel पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर यह हो क्या रहा है आपके साथ। आपको बहुत से लोग आप में से कंफ्यूज्ड थे कि आखिर Exam कैसे होगा वेटनरी का, एडमिशन कैसे होगा वेटनरी का, क्योंकि हर साल का प्रोसेस यह था कि jcece Exam conduct करवाती थी जिसके थ्रू वेटनरी का काउंसलिंग होता था, एडमिशन होता था वेटनरी में, एग्रीकल्चर में एडमिशन होता था, हॉर्टिकल्चर में एडमिशन होता था, फॉरेस्ट्री में, डेयरी टेक्नोलॉजी में, बीटेक एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग में और फिशरीज़ में। लेकिन इस बार मामला कुछ अलग है। दोस्तों आप सभी बहुत परेशान थे, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे थे, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स और वेबसाइट्स भी आप विजिट किए होंगे। कुछ लोगों का कहना था कि एडमिशन इस बार नीट के बेसिस पे होगा, कुछ लोगों का कहना था एडमिशन होगा ही नहीं। लेकिन जो मैंने कहा था कि एडमिशन तो होना ही है, क्योंकि कोई भी एक बैच ऐसे खाली नहीं जा सकता, तो गवर्नमेंट आखिर एक्शन मोड पे आई और इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी है कि आखिर होने क्या वाला है। दोस्तों ध्यान से देखिए इस वीडियो को और समझिए पूरा मामला था क्या। पहले मैं बताता हूँ ऐसा हुआ क्यों। सबसे पहले कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज होती है, चाहे वह एग्रीकल्चर कॉलेज हो या फिर वेटनरी कॉलेज हो, उसे एक्रेडिएशन मिला हुआ होता है गवर्नमेंट से, क्योंकि वह गवर्नमेंट के अंदर काम करती है। टाइम ड्यूरेशन में बाउंडेड होती है, जैसे कि रांची एग्रीकल्चर कॉलेज पाँच साल के लिए एक आई सी आर से एक्रीडिएटेड है, यानी कि अगले पाँच साल तक वह अगर अच्छे से काम की तो उसे एक रैंक दिया जाएगा एग्रीकल्चर कॉलेज के लिस्ट में और उसे काम करने अपने अंदर एलो किया जाएगा कि आप स्टूडेंट्स को पढ़ा सकते हैं और आगे कॉलेज को चला सकते हैं। लेकिन अगर वह रूल को फॉलो नहीं करती है, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन से उसे फॉलो नहीं करती है, तो ऐसे केस में एक्रेडिएशन हटा लिया जाता है और कॉलेज को आगे फर्दर एडमिशन्स रोका जाता है। बिल्कुल कुछ ऐसे ही हुआ था वेटनरी कॉलेज के साथ। वीसीआई जो है वह एक्रेडिएशन रोक दी थी अपना रांची वेटनरी कॉलेज के लिए। तो अब हुआ यह कि उस टाइम तक, जिस टाइम तक एक्रेडिएशन रुकी हुई थी, तब तक तो कोई एडमिशन ले नहीं सकता था उस कॉलेज में। इसलिए jcece क्या किया कि अपना जो एडमिशन प्रोसेस है वह रोक दिया। अब प्रॉब्लम यह आया स्टूडेंट्स लोगों को कि एडमिशन ले तो ले कैसे। फिर कुछ लोगों ने एग्रीकल्चर का फॉर्म भरा, कुछ लोग नहीं भरे, क्योंकि वह कंफ्यूज थे कि एडमिशन होगा या नहीं होगा। लेकिन वीसीआई ने एक साल के लिए एक्रेडिएशन बढ़ा दिया है फ़िलहाल। अब एक साल, इस साल जो दो हज़ार बाईस तेईस के बैच के स्टूडेंट्स जो एडमिशन लेंगे तो इसमें अब वह एडमिशन ले सकेंगे और इसमें पढ़ाई कर सकेंगे। फ़िलहाल आप इसमें देखिए, इसको पढ़िए कि न्यूज़ में लिखा हुआ क्या है, फिर मैं आपको समझाता हूँ। इस वीडियो में बने रहिए क्योंकि इस चैनल से आपको एकदम ऑथेंटिक और जेन्युइन न्यूज़ मिलती है, क्योंकि मैं भी Ranchi agriculture college, Birsa agricultural university के स्टूडेंट का स्टूडेंट हूँ। तो आप लोगों को अगर मैं कोई भी कंटेंट प्रोवाइड करता हूँ, वीडियो प्रोवाइड करता हूँ, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, तो बिल्कुल जेन्युइन है, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें आप। सबसे पहले यहाँ देखें, 51 यानी कि इक्यावन सीट्स पर नामांकन के लिए अलग से होगी प्रवेश परीक्षा। साफ कहने का मतलब है कि अभी इक्यावन सीट्स के लिए जो एडमिशन प्रोसेस है वो अलग से होगी। मैं आपको बता दूं, रांची वेटनरी कॉलेज में लगभग साठ सीटें हैं, जिसमें कि नौ सीट नीट के बेसिस पे लिया जाता है एडमिशन और इक्यावन सीटों पर jcece Exam कंडक्ट करवाती है। आगे क्या लिखा हुआ है कि केंद्र सरकार के निर्देश पर, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट, ये जो कॉलेज है या ये जो यूनिवर्सिटी है वह स्टेट यूनिवर्सिटी है, स्टेट चलाता है। यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर आया है, वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया यानी कि वीसीआई ने बिरसा कृषि विश्वविद्यालय अंतर्गत वेटनरी कॉलेज में सत्र बाईस तेईस में स्नातक कोर्स में नामांकन की अनुमति दे दी है। यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि वीसीआई एक्रेडिएशन रोकने के कारण उसने एडमिशन प्रोसेस रोका हुआ था, लेकिन इस बार बाईस तेईस बैच के लिए उन्होंने एलो कर दिया गया कर दिया है कि आज jcece को कि हाँ आप एडमिशन ले सकते हैं। फिर क्या हुआ कि नामांकन की अनुमति दे दी है। वीसीआई से पत्र मिलने के बाद, वीसीआई से पत्र मिला है इन्हें, रिटर्न लेटर मिला है कि हाँ आप एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद यानी कि jcece की बात कर रही है, Jharkhand combined entrance competitive board परीक्षा परिषद अलग से विज्ञापन जारी कर आवेदन मांगने और परीक्षा लेने की प्रक्रिया शुरू करेगा। यानी कि अब ऑर्डर तो मिल चुका है, अब वीसीआई से jcece बोर्ड एक और रिक्वेस्ट मांगेगा परीक्षा लेने के लिए और यह फिर से परीक्षा लेगी, यानी कि दोबारा वेटनरी के लिए परीक्षा होगी। संभावना है कि पूरी प्रक्रिया एक माह के अंदर पूरी कर ली जाएगी। यानी कि ऐसा मानकर चलते हैं कि आज जब ये रिलीज हुआ है, ये जो न्यूज़ है वह दो दिसंबर दो हज़ार बाईस को आया है, तो दो दिसंबर से लेकर के दो जनवरी के आसपास यह पूरा जो प्रोसेस है वह कंप्लीट कर ली जाएगी। कृषि सचिव ने वेटनरी कॉलेज में शिक्षकों की कमी दूर करने और आवश्यक आधारभूत संरचना दुरुस्त करने का आश्वासन दिया है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि वीसीआई ने एक्रेडिएशन इसलिए हटाया था क्योंकि वेटनरी में जो नंबर ऑफ फैकल्टीज़ थे, जो प्रोफेसर्स थे, वो काफ़ी कम थे। टीचर्स के ना होने की वजह से एक्रेडिएशन हटा लिया गया था। अब वीसीआई ने ऑर्डर दे दिया कि आप एडमिशन ले सकते हैं, तो अब यही होगा। लेकिन अब जो पूर्ति है, फैकल्टीज़ कम है, वह कैसे पूरा होगा? तो जेपीएससी ने मार्च दो हज़ार तेईस तक यानी कि जनवरी तक एडमिशन लिया जाएगा और मार्च दो हज़ार तेईस तक शिक्षकों की नियमित नियुक्ति पूरी कर लेने का आश्वासन दिया है। और यानी कि जो झारखंड में कंडक्ट करवाती है सर्विसेज के लिए, एग्ज़ाम्स जॉब्स के लिए, वह टीचर्स की जो फैकल्टीज़ हैं उनकी जो कमी है उसको पूरी करने की आश्वासन दिया है। साथ ही साथ आयोग में नियुक्ति से संबंधित प्रस्ताव लगभग पाँच साल से लंबित है। यानी कि जो नियुक्ति है, यानी कि जो एडमिशन है, जो फैकल्टीज़ का इनरोलमेंट है, वह रुका हुआ है लगभग पाँच सालों से। अब तक पाँच शिक्षकों की नियुक्ति की गई है और अभी तक पाँच शिक्षकों की नियुक्ति की गई है। तो दोस्तों सबसे बड़ी खुशखबरी यही थी आप लोगों के लिए जो मुझे शेयर करना था आपके साथ। कुछ भी फर्दर डाउट हो तो आप मुझे पूछिए। ये जो Exam है जो चार तारीख को होने वाली है यह तो होगी ही होगी, साथ ही साथ एक और डेट निकलेगा जिसमें कि Exam के बारे में बताया जाएगा, आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। इसके साथ इस Exam के थ्रू एडमिशन नहीं लिया जाएगा इसमें, इसके लिए फर्दर Exam होगी, क्योंकि इसका जो टाइटल है न्यूज़ का यही लिखा हुआ है कि इक्यावन सीटों पर नामांकन के लिए अलग से होगी प्रवेश परीक्षा, अलग से different than this agriculture exam. तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना रहें, ये Exam में खूब मेहनत करके Exam दीजिए। साथ ही साथ अगर यह Exam में थोड़ा कम नंबर भी आए तो पछताने की बात नहीं है, टेंशन लेने की बात नहीं है। और भी नोटिस आएगी और जिसमें वेटनरी के लिए एडमिशन की बात होगी तो मैं फिर से आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तभी तो नोटिफिकेशन आएगा। बेल आइकन को क्लिक करके दबा दीजिए। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो प्रिपेयर कर रहे हैं। एक बात और मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस चाहिए तो वह भी आप हमसे ले सकते हो और अपनी तैयारी को और ज़ोर शोर से पढ़ा सक बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रोवाइड करता हूं वह आंसर की के साथ होता है। साथ ही साथ आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथ्स के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बताए जाते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बताए जाते हैं जिनसे रेगुलर क्वेश्चंस आए हुए हैं। दोस्तों साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप ग्रुप पेड किया जाता है जहां आपके दोस्त आपके जैसे ही तैयारी पे जुड़े हुए हैं, और वो भी सिर्फ इस कोर्स में, पूरे कोर्स में इनरोलमेंट का फ़ी है सिर्फ रुपीज़ थर्टी नाइन। तो दोस्तों अभी जुड़ जाएं। व्हाट्सएप का जो कॉन्टैक्ट लिंक है वह आपको डिस्प्ले हो रहा है स्क्रीन पे, इसमें मैसेज करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट हो आपको तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही। धन्यवाद।